तो फ्रेंड्स, फिर से एक नई वीडियो में आप लोगों का स्वागत है। तो फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में हम लोग देखने वाले हैं हिंदी कक्षा 10 का गोदी गोधूलि भाग 2 गद्य खंड का पहला चैप्टर श्रम विभाजन और जाति प्रथा। इसमें हम लोग 40 VVI वस्तुनिष्ठ प्रश्न देखने वाले हैं जो कि एनसीईआरटी न्यू पैटर्न पर आधारित है और आपके एग्जाम के दृष्टिकोण से बहुत ही इंपॉर्टेंट है दोस्तों। तो एक एक क्वेश्चन को ध्यान से देखिए और एक एक क्वेश्चन को ध्यान से देखने के बाद अगर जो आपको होता है वो ठीक है और जो नहीं होता उसे नोटबुक में नोट कर लीजिएगा। अगर आपको इसका पीडीएफ चाहिए तो दोस्तों फ्री में आप लोगों को पीडीएफ मिल जाएगा, बस नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाना है, टेलीग्राम और मैट्रिक का दोस्तों ग्रुप का लिंक मिलेगा, उसे ज्वाइन कर लेना है क्योंकि वहाँ पे मैं हमेशा अपडेटेड रहता हूँ और शिक्षा से संबंधित जो भी जानकारी आती है ना टेलीग्राम और व्हाट्सएप ग्रुप पर भेज देता हूँ। ठीक है, तो चलिए इस वीडियो को शानदार तरीका से शुरुआत करते हैं। बट उससे पहले यदि आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और साथ में बेल आइकन को दबाना ना भूलें। तो चलिए शुरुआत करते हैं। तो दोस्तों यहाँ पर देखिए पहला क्वेश्चन कुछ इस प्रकार से दिया गया है, श्रम विभाजन और जाति प्रथा के लेखक कौन हैं। यहाँ पे आपको ऑप्शन दिए गए हैं रामविलास शर्मा, भीमराव अंबेडकर, गुणाकर मूले और महात्मा गांधी। तो दोस्तों श्रम विभाजन और जाति प्रथा के जो लेखक है ना वह है भीमराव अंबेडकर। ठीक है दोस्तों, इसे जरूर याद रखिएगा। ठीक है, तो चलिए बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर 2 की ओर। दूसरा नंबर क्वेश्चन है, डॉक्टर अंबेडकर का जन्म किस राज्य में हुआ था? यानी भीमराव अंबेडकर जो थे ना उनका जन्म जो हुआ था वह कहाँ पर हुआ था? ऑप्शन दिया गया है उत्तर प्रदेश, मध्य प्रदेश, मध्य प्रदेश और हिमाचल प्रदेश। ठीक है दोस्तों, यहाँ पे प्रदेश लिखा है, प्रदेश समझिएगा इसको। तो डॉक्टर भीमराव अंबेडकर को जो जन्म हुआ था ना वह दोस्तों मध्य प्रदेश में हुआ था, इसलिए इस क्वेश्चन का राइट आंसर ऑप्शन बी हो जाएगा। ठीक है, तो चलिए बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर 3 की ओर। तीसरा नंबर क्वेश्चन कुछ इस प्रकार से दिया गया है, डॉक्टर भीमराव अंबेडकर किस वर्ग के परिवार में जन्म लिए थे? ऑप्शन दिया गया है पिछड़ा वर्ग, सामान्य वर्ग, दलित वर्ग और मध्यम वर्ग। तो दोस्तों क्वेश्चन नंबर 3 का जो राइट आंसर होगा ना वह होगा दलित वर्ग, जिसे डोम परिवार, डोम के परिवार में जो है डॉक्टर भीमराव अंबेडकर ने जन्म लिया था, डोम जाति में दोस्तों। ठीक है, इसलिए इस क्वेश्चन का राइट आंसर ऑप्शन सी हो जाएगा। ठीक है, बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर 4 की ओर। चौथा नंबर क्वेश्चन है, जातिवाद के पोषकों द्वारा श्रम विभाजन किसका दूसरा रूप माना जाता है? जातिवाद के पोषकों द्वारा श्रम विभाजन किसका दूसरा रूप माना जाता है? ऑप्शन ए है मजदूरी प्रथा, ऑप्शन बी है जाति प्रथा, ऑप्शन सी है बाल मजदूरी प्रथा, ऑप्शन डी है समरसता। तो दोस्तों जातिवाद के पोषकों द्वारा श्रम विभाजन जो है ना वह आपको जाति प्रथा का दूसरा रूप माना जाता है, इसलिए इस क्वेश्चन का राइट आंसर जो है ना ऑप्शन बी हो जाएगा। दोस्तों बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर फाइव की ओर। पांचवा नंबर क्वेश्चन कुछ इस प्रकार से दिया गया है, जाति प्रथा किस प्रकार का श्रम विभाजन है। जाति प्रथा जो है ना वह किस प्रकार का श्रम विभाजन है वो आपको इस वीडियो में बताना है, इस क्वेश्चन का आंसर देना है। ऑप्शन है ए है अस्वाभाविक, प्राकृतिक, स्वाभाविक और संवैधानिक। तो दोस्तों जाति प्रथा जो है ना अस्वाभाविक प्रकार का श्रम विभाजन है, इसलिए इस क्वेश्चन का राइट आंसर ऑप्शन ए हो जाएगा। बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर सिक्स की ओर। एक एक क्वेश्चन भी vvi क्वेश्चन है, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, आपके एग्जाम में बहुत सारे क्वेश्चन यहाँ से देखने को मिल सकते हैं। अगर आपको श्रम विभाजन और जाति प्रथा से क्वेश्चन पूछा जाता है तो केवल इसी वीडियो से आपको क्वेश्चन आ जाएगा आपके एग्जाम में, इसलिए एक एक क्वेश्चन को ध्यान से देखिएगा। छठा नंबर क्वेश्चन है, जाति प्रथा के अनुसार श्रम विभाजन का आधार क्या है। ऑप्शन ए है मनुष्य की रुचि, ऑप्शन बी है रोजगार सृजन, ऑप्शन सी है पैतृक पेशा, ऑप्शन डी है कौशल क्षमता। तो जाति प्रथा के अनुसार श्रम विभाजन का जो आधार है ना दोस्तों वह है आपका रोजगार सृजन, यानी कि ऑप्शन बी इसका बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। ठीक है, बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर सेवन की ओर। सेवन नंबर क्वेश्चन कुछ इस प्रकार से दिया गया है, श्रम विभाजन और जाति प्रथा शीर्षक किनके द्वारा हिंदी में रूपांतरित है। श्रम विभाजन और जाति प्रथा शीर्षक जो है ना वह किसके द्वारा हिंदी में रूपांतरित किया गया है। दोस्तों ऑप्शन ए है भीमराव अंबेडकर, रामचंद्र शुक्ल, ललई सिंह यादव, नलिन विलोचन शर्मा। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर जो है ना वह option A doctor Bhimrao Ambedkar हो जाएगा। Option A is the right answer हो जाएगा। बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर एट की ओर। अगर आपको इसका पीडीएफ चाहिए बिल्कुल फ्री में आपको मिलेगा पीडीएफ, ठीक है। बस आपको करना क्या है, नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाना है और वहाँ पे आपको टेलीग्राम का लिंक मिलेगा और मैट्रिक विद्यार्थी 2022 का भी ग्रुप मिलेगा, व्हाट्सएप ग्रुप का लिंक, दोनों को ज्वाइन कर लीजिए, क्योंकि मैं रोजाना वहाँ पर क्या रहता हूँ दोस्तों, अपडेटेड रहता हूँ। शिक्षा से संबंधित जो भी जानकारी आती है मैं वहाँ पर टेलीग्राम पर और व्हाट्सएप ग्रुप पर भेज देता हूँ। अगर आप भी 2022 में एग्ज़ाम देने वाले हैं तो जाइए दोनों ग्रुप को, यानी टेलीग्राम को और दोस्तों व्हाट्सएप ग्रुप दो, मैट्रिक विद्यार्थी दो हज़ार बीस बाईस को ज्वाइन कर लीजिए, ठीक है। तो चलिए वहाँ पर मैं आप लोगों को इसका पीडीएफ भेज दूंगा। आठवां नंबर क्वेश्चन है, जाति प्रथा मनुष्य के पेशे को किस प्रकार प्रभावित करती है। जाति प्रथा जो है ना वह मनुष्य के पेशे को किस प्रकार प्रभावित करती है, आपको इसका आंसर बताना है। ऑप्शन को देख लीजिए।
यह मनुष्य के पेशे में बढ़ावा देती है। ऑप्शन बी है यह मनुष्य को जीवन भर के लिए एक पेशे में बांध देती है। ऑप्शन सी है यह मनुष्य के रोजगारों, रोजगारोन्मुखी बनाती है। ऑप्शन डी है यह मनुष्य को पेशा के लिए दक्ष बनाती है। तो दोस्तों जाति प्रथा मनुष्य के पेशे को, मनुष्य के पेशे को जो है ना वह पेशे में बढ़ावा देती है दोस्तों, ठीक है। इसलिए इस क्वेश्चन का राइट आंसर जो होगा वह ऑप्शन ए बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर नाइन की ओर। नाइन नंबर क्वेश्चन इस प्रकार से है, कहता है विडंबना का अर्थ क्या होता है। ऑप्शन ए है उपेक्षा, उपहास, अवलंबन, आडंबर। तो दोस्तों विडंबना का जो अर्थ होता है ना वह होता है आपका उपहास, यानी कि इस क्वेश्चन का राइट आंसर जो है ना वह ऑप्शन बी बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। ठीक है दोस्तों, बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर टेन की ओर। दस नंबर क्वेश्चन पे गौर फरमाइएगा। टेंथ क्लास हिंदी का ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन 2022 के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये। दसवां नंबर क्वेश्चन है, सच्चे लोकतंत्र का पर्याय क्या है, यानी पर्याय जो होता है वह क्या होता है। ऑप्शन ए है जाति प्रथा, सुशासन, भाईचारा, कानून व्यवस्था। तो दोस्तों मैं आपको बता दूं, ये जो क्वेश्चन है ना, आप लोग ये नहीं समझ लीजिएगा कि जाति प्रथा का है तो इसका आंसर भी जाति प्रथा होगा, लेकिन सच्चे लोकतंत्र का पर्याय होता है भाईचारा, ठीक है। इसलिए इस क्वेश्चन का राइट आंसर ऑप्शन सी हो जाएगा। तो बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर ग्यारह की ओर। ग्यारह नंबर क्वेश्चन है, डॉक्टर भीमराव अंबेडकर की रचनात्मकता के प्रेरक व्यक्ति कौन थे? डॉक्टर भीमराव अंबेडकर की रचनात्मक के प्रेरक व्यक्ति कौन थे? तो दोस्तों मैं आपको बता दूं, ऑप्शन में दिया गया है महात्मा गांधी, ज्योतिबा फूले, गोपाल कृष्ण गोखले और विवेकानंद। तो क्वेश्चन नंबर ग्यारह का जो राइट आंसर होगा वह होगा ज्योतिबा फूले, यानी कि ऑप्शन बी बिल्कुल इसका राइट आंसर हो जाएगा। ठीक है दोस्तों, बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर बारह की ओर। बारह नंबर क्वेश्चन है, किनके प्रोत्साहन पर बाबा साहेब उच्चतर शिक्षा हेतु न्यूयॉर्क गए? यानी किसके प्रोत्साहन पर, किनके कहने पर बाबा साहेब जो है ना वह उच्चतर शिक्षा प्राप्त करने के लिए न्यूयॉर्क गए हैं। तो ऑप्शन में दिया गया है काशी नरेश, ऑप्शन बी में दिया गया है पटियाला नरेश, बड़ौदा नरेश, दरभंगा नरेश। तो दोस्तों इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर होगा ना वह बड़ौदा नरेश, यानी कि ऑप्शन सी इज द बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर तेरह की ओर। तेरह नंबर क्वेश्चन है, बुद्धा एंड हिज धम के लेखक कौन हैं? बुद्धा एंड हिज धम के लेखक कौन हैं? ऑप्शन है हजारी प्रसाद द्विवेदी, बिरजू महाराज, महात्मा गांधी, भीमराव अंबेडकर। तो दोस्तों इस क्वेश्चन का राइट आंसर आप लोगों को पता होगा क्योंकि चैप्टर है जाति प्रथा का, तो उसके लेखक है भीमराव अंबेडकर, इसलिए इस क्वेश्चन का राइट आंसर जो है ना वह ऑप्शन डी हो जाएगा। ठीक है, बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर चौदह की ओर। चौदह नंबर क्वेश्चन कुछ इस प्रकार से दिया गया है, भीमराव अंबेडकर की रचना कौन है? दोस्तों भीमराव अंबेडकर की जो रचना है ना वह कौन है? ऑप्शन में दिया गया है the right and fall of the Hindu women, option B में है संत परंपरा और साहित्य, ऑप्शन सी है विचार और वितर्क, ऑप्शन डी है भारतीय लिपियों की कहानी। क्वेश्चन नंबर चौदह का जो राइट आंसर होगा ना वह होगा the rise and fall of the Hindu women, यानी कि इस क्वेश्चन का राइट आंसर ऑप्शन ए बिल्कुल सही हो जाएगा। बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर चौदह नंबर हो गया, पंद्रह नंबर क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। आधुनिक सभ्य समाज श्रम विभाजन को क्यों आवश्यक मानता है? आधुनिक सभ्य समाज जो है ना वह श्रम विभाजन को क्यों आवश्यक मानता है? ऑप्शन ए है रोजगार सृजन के लिए, ऑप्शन बी है कार्यकुशलता के लिए, ऑप्शन सी है जाति प्रथा दूर करने के लिए, ऑप्शन डी है सामाजिक विकास के लिए। तो दोस्तों इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर होगा ना वह आधुनिक क्वेश्चन है, आधुनिक सभ्य समाज श्रम विभाजन को आवश्यक क्यों मानता है? कार्यकुशलता के लिए, इसलिए इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी। ठीक है दोस्तों, बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर पंद्रह की ओर, सोलह की ओर। दोस्तों पंद्रह नंबर क्वेश्चन तो हो गया, सोलह नंबर क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। सोलह नंबर क्वेश्चन कुछ इस प्रकार से दिया गया है, भारत की जाति प्रथा की विशेषता क्या है? भारत की जाति प्रथा की जो विशेषता है ना वह क्या है? ऑप्शन है ए, यह श्रमिकों का अस्वाभाविक विभाजन है, यह श्रमिकों का स्वाभाविक विभाजन है, यह रोजगार वर्धक है, यह वर्ग विभेद दूर करता है। दोस्तों तो इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर होगा यह श्रमिक, यह श्रमिकों का अस्वाभाविक विभाजन है, यानी कि ऑप्शन ए बिल्कुल इसका राइट आंसर हो जाएगा। बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर सत्रह की ओर। सत्रह नंबर क्वेश्चन है, जाति प्रथा स्वाभाविक श्रम विभाजन नहीं है, क्यों नहीं है ये आपको बताना है, क्योंकि यह मनुष्य की रुचि पर आधारित है। दूसरा ऑप्शन है यह पैतृक पेशा से समृद्ध नहीं है। तीसरा ऑप्शन है इसमें मनुष्य सहजता से रोजगार युक्त हो जाता है। चौथा ऑप्शन है यह मनुष्य की रुचि पर आधारित नहीं है। तो दोस्तों इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर होगा ना वह होगा यह मनुष्य की रुचि पर आधारित नहीं है, यानी कि ऑप्शन डी इसका बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर अठारह की ओर। अठारह नंबर क्वेश्चन है, लेखक आज के उद्योगों में गरीबी और उत्पीड़न से भी बड़ी समस्या किसे मानते हैं? यानी आजकल में लेखक जो है ना वह गरीबी और उत्पीड़न से भी बड़ी समस्या मानते हैं, वह किसको मानते हैं? ऑप्शन ए है निर्धारित कार्य को अरुचि के साथ व्यवस्थावश करना, ऑप्शन बी है अनुभवहीनता से करना, ऑप्शन सी है कार्यकुशलता का अभाव हो जाना, ऑप्शन डी है एकता का अभाव हो जाना। तो दोस्तों आखिर लेखक जो है ना गरीब और उत्पीड़न से भी बड़ी समस्या किसे मानते हैं? तो मैं आपको बता दूं कि वह लेखक जो है ना निर्धारित कार्य को अरुचि के साथ व्यवस्थावश करना, इसे लेखक जो है ना गरीबी और उत्पीड़न से भी बड़ी समस्या मानते हैं। आजकल आप लोग भी समझ रहे हैं, इसलिए इस क्वेश्चन का राइट आंसर जो है ना ऑप्शन ए हो जाएगा। बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर 19 की ओर। 19 नंबर क्वेश्चन दिया गया है, हिंदू धर्म की जाति प्रथा किसी भी व्यक्ति को ऐसा पेशा चुनने की अनुमति नहीं देता जो उसका पैतृक पेशा ना हो, जो उसका पैतृक पेशा हो, जो बेरोजगारी को बढ़ावा देता हो, जो रोजगार को बढ़ावा देता हो। यानी कि दोस्तों हिंदू धर्म की जाति प्रथा किसी भी व्यक्ति को ऐसा पैसा चुन, ऐसा पेशा, पेशा माने रोजगार चुनने की अनुमति नहीं देता है। क्यों नहीं देता है? क्योंकि उसमें क्या होता है तो उसका पैतृक पेशा ना होना चाहिए। इसलिए इस क्वेश्चन का राइट आंसर जो होगा ना वह ऑप्शन ए हो जाएगा। बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर 20 की ओर। 20 नंबर क्वेश्चन पे गौर फरमाइएगा दोस्तों। 20 नंबर क्वेश्चन है, आधुनिक मनु कहा गया है। आधुनिक मनु किसे कहा गया है? डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद को, महात्मा गांधी को, सच्चिदानंद सिन्हा को या डॉक्टर भीमराव अंबेडकर को? तो दोस्तों इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा, क्योंकि ये चैप्टर ही भीमराव अंबेडकर का है, इसलिए इसका राइट आंसर जो है ना वह ऑप्शन डी हो जाएगा। भारत, भारत की जो जाति प्रथा है ना दोस्तों, भारत की जाति प्रथा वह डॉक्टर भीमराव अंबेडकर ने ही दिया है, इसलिए इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या होगा? ऑप्शन डी हो जाएगा। बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर 21 की ओर। 21 नंबर क्वेश्चन है जो कि काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, संचारित का शब्दार्थ क्या होता है? आरोहित होता है, चलित होता है, प्रभावित होता है या स्वचालित होता है? इसलिए इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा प्रभावित होता है, ऑप्शन सी बिल्कुल सही हो जाएगा। बढ़ते क्वेश्चन नंबर 22 की ओर। 22 नंबर क्वेश्चन है, श्रम विभाजन और जाति प्रथा के लेखक कौन हैं? श्रम विभाजन और जाति प्रथा के लेखक कौन है? डॉक्टर बाबा साहेब भीमराव अंबेडकर। ऑप्शन जो बी हो जाएगा ना इसका बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। 23 नंबर क्वेश्चन कुछ इस प्रकार से है दोस्तों, लेखक की दृष्टि में विडंबना की बात क्या होता है, यानी इसमें क्या है वो आपको बताना है। लेखक यानी डॉक्टर भीमराव अंबेडकर ने आ, लेखक की दृष्टि में विडंबना की बात कही है, तो क्या कही है? ऑप्शन ए है जातिवाद के पोषकों की कमी नहीं है, जातिवाद के पोषक नगण्य है, आर्थिक दृष्टि से जातिवाद उचित है, जातिवाद लोकतंत्र के विरुद्ध नहीं है। तो दोस्तों क्वेश्चन नंबर 23 का जो राइट आंसर होगा ना, जातिवाद के पोष पोषक नगण्य है, यानी कि इस क्वेश्चन का राइट आंसर ऑप्शन बी हो जाएगा। बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर 24 की ओर। 24 नंबर क्वेश्चन है, लेखक की दृष्टि में आदर्श समाज कैसा होना चाहिए? लेखक की दृष्टि में आदर्श समाज जो है ना वह कैसा होना चाहिए? ऑप्शन ए है जिसमें स्वतंत्रता, समता और भ्रातृत्व का भाव हो। ऑप्शन बी है जिसमें सभी धनी हो। ऑप्शन सी है जिसमें सभी पढ़े लिखे हो। ऑप्शन डी है जिसमें सभी स्वस्थ हो। तो दोस्तों लेखक की दृष्टि में आदर्श समाज जो है ना वह आपको जिसमें स्वतंत्रता, समता और भ्रातृत्व का भाव हो वैसा होना चाहिए, यानी कि इस क्वेश्चन का राइट आंसर ऑप्शन ए बिल्कुल सही हो जाएगा।
बढ़ते क्वेश्चन नंबर 25 की ओर। 25 नंबर क्वेश्चन है, लेखक बेरोजगारी का प्रमुख और प्रत्यक्ष कारण किसे मानते हैं? लेखक जो है ना वह बेरोजगारी का सबसे प्रमुख कारण और प्रत्यक्ष कारण किसे मानते हैं? ऑप्शन है अशिक्षा को, जनसंख्या को, जाति प्रथा को, उद्योग धंधों की कमी को। तो दोस्तों मैं आपको बता दूं, लेखक जो है ना वह बेरोजगारी का प्रमुख और प्रत्यक्ष कारण जाति प्रथा को मानते हैं, यानी कि इस क्वेश्चन का राइट आंसर जो है ना ऑप्शन सी बिल्कुल सही हो जाएगा। बढ़ते क्वेश्चन नंबर 26 की ओर। डॉक्टर भीमराव अंबेडकर का जन्म जो है ना वह दोस्तों कब हुआ था? डॉक्टर भीमराव अंबेडकर के बारे में मैं आप लोगों को इस वीडियो में संपूर्ण जानकारी दे रहा हूँ। डॉक्टर भीमराव अंबेडकर का जो जन्म हुआ था ना वह कब हुआ था? ऑप्शन ए है 14 अप्रैल 1888 को, ऑप्शन बी है 14 अप्रैल 1889 को, या फिर दोस्तों ऑप्शन सी है 14 अप्रैल 1890 को, ऑप्शन डी है 14 अप्रैल 1891 को। तो डॉक्टर भीमराव अंबेडकर का जो जन्म है ना वह 14 अप्रैल 1891 को हुआ था, यानी कि इस क्वेश्चन का राइट आंसर ऑप्शन डी हो जाएगा। ठीक है दोस्तों, डॉक्टर भीमराव अंबेडकर का जन्म कब हुआ था? 14 अप्रैल 1891 को, 14 अप्रैल 1891 को, याद रखिएगा, काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। 27 नंबर क्वेश्चन है, डॉक्टर अंबेडकर की दृष्टि में भाईचारे का वास्तविक रूप कैसा होता है? डॉक्टर भीमराव अंबेडकर की दृष्टि में भाईचारे का जो वास्तविक रूप होता है ना वह कैसा होता है? ऑप्शन ए है दूध और शक्कर के मिश्रण की तरह, दूध और पानी के मिश्रण की तरह, तिल और तंदुल के मिश्रण की तरह, पानी और नमक के मिश्रण की तरह। अंबेडकर की दृष्टि में भाईचारे का वास्तविक रूप होना चाहिए दूध और पानी के मिश्रण की तरह। कौन सा दूध है और कौन सा पानी है, दूध और पानी को मिला दीजिए तो आपको अलग अलग नहीं दिखेगा, एक ही दिखेगा। इसलिए लेखक के नज़र में भाईचारे का वास्तविक रूप दूध और पानी का मिश्रण है दोस्तों, इसलिए इस क्वेश्चन का राइट आंसर ऑप्शन बी हो जाएगा। बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर 28 की ओर। बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, डॉक्टर भीमराव अंबेडकर का जन्म कहाँ हुआ था? डॉक्टर भीमराव अंबेडकर का जो जन्म हुआ था ना वह कहाँ हुआ था? ऑप्शन ए है महू मध्य प्रदेश में, गोरखपुर उत्तर प्रदेश में, डुमराव बिहार में, दानकुनी पश्चिम बंगाल में। तो दोस्तों डॉक्टर भीमराव अंबेडकर का जन्म मध्य प्रदेश महू में हुआ था, यानी कि ऑप्शन ए इसका बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 29 की ओर। 29 नंबर क्वेश्चन है, डॉक्टर अंबेडकर ने किस पत्रिका का संपादन किया? डॉक्टर अंबेडकर ने किस पत्रिका का संपादन किया? ऑप्शन ए है उज्जवल भारत का, उड़ता भारत का, बहिष्कृत भारत का, या फिर पुरस्कृत भारत का। तो डॉक्टर अंबेडकर ने किस पत्रिका का संपादन किया? बहिष्कृत भारत का, यानी कि ऑप्शन सी इस क्वेश्चन का बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। बढ़ते क्वेश्चन नंबर 30 की ओर। श्रम विभाजन और जाति प्रथा का मोस्ट vvi ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन चल रहा है ये वीडियो में। तो दोस्तों 30 नंबर क्वेश्चन है, भारतीय संविधान के निर्माता के रूप में किसे हम मानते हैं?
किन्हें जानते हैं? भारतीय संविधान के निर्माता के रूप में हम किन्हें जानते हैं? महात्मा गांधी को, भीमराव अंबेडकर को, जवाहरलाल नेहरू को या फिर सुभाष चंद्र बोस को। तो आप सभी लोग जानते हैं भारतीय संविधान के जो निर्माता है ना वह डॉक्टर भीमराव अंबेडकर हैं। ठीक है दोस्तों, इसलिए इस क्वेश्चन का राइट आंसर ऑप्शन बी हो जाएगा। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर इकतीस नंबर क्वेश्चन की ओर। डॉक्टर अंबेडकर का वांग्मय Hindi के कितने खंडों में प्रकाशित हो चुकी है? डॉक्टर भीमराव अंबेडकर का वांग्मय Hindi के कितने खंडों में प्रकाशित हो चुकी है? ऑप्शन ए है पंद्रह खंडों में, सत्रह खंडों में, उन्नीस खंडों में या फिर इक्कीस खंडों में। डॉक्टर भीमराव अंबेडकर का वांग्मय Hindi में जो है ना वह दोस्तों इक्कीस खंडों में प्रकाशित हो चुकी है, यानी कि इस क्वेश्चन का राइट आंसर ऑप्शन डी बिल्कुल सही हो जाएगा। बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर बत्तीस की ओर। बत्तीस नंबर क्वेश्चन कुछ इस प्रकार से है, आधुनिक सभ्य समाज कार्यकुशलता के लिए किसे आवश्यक मानता है? आधुनिक सभ्य समाज जो है ना कार्यकुशलता के लिए किसे आवश्यक मानता है? ऑप्शन ए है श्रम विभाजन, धन विभाजन, जन विभाजन या फिर जाति विभाजन। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा श्रम विभाजन। ठीक है, इसलिए इस क्वेश्चन का राइट आंसर ऑप्शन ए बिल्कुल सही हो जाएगा। बढ़ते क्वेश्चन नंबर तैंतीस की ओर। तैंतीस नंबर क्वेश्चन है, डॉक्टर भीमराव अंबेडकर के पिता का क्या नाम था? डॉक्टर भीमराव अंबेडकर के पिता का क्या नाम था? ऑप्शन ए है रामदेव सकपाल, रामजी सकपाल, रामकिशोर सकपाल, राधे राम सकपाल। तो दोस्तों डॉक्टर भीमराव अंबेडकर के जो पिता थे ना वह रामजी सकपाल थे, यानी कि ऑप्शन बी इसका बिल्कुल सही हो जाएगा। ठीक है, बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर चौंतीस की ओर। चौंतीस नंबर क्वेश्चन जो है ना वह बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। डॉक्टर भीमराव अंबेडकर के माता का क्या नाम था? डॉक्टर भीमराव अंबेडकर के माता का क्या नाम था दोस्तों? जैसे रानी बाई, कुंती बाई, शीला बाई या भीमा बाई। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर बिल्कुल सही हो जाएगा option D Bhima Bai. Doctor Bhimrao Ambedkar के माता का नाम भीमा बाई था, भीमा बाई था। डॉक्टर भीमराव अंबेडकर के माता का नाम भीमा बाई था। ठीक है, माता पिता, जन्म, मरण, ये सब कुछ याद रखिएगा दोस्तों। सारा चीज़ डॉक्टर भीमराव अंबेडकर से संबंधित यदि आप याद रखते हैं जो मैंने वीडियो में बताया है, तो आपको एग्जाम के दृष्टिकोण से एग्जाम में कोई भी क्वेश्चन छूटने वाला नहीं है। एक एक क्वेश्चन को अपने दिमाग में ठोक लीजिए। डॉक्टर अंबेडकर ने पीएचडी की उपाधि कब प्राप्त की थी? यानी पीएचडी उपाधि क्या था, जो भी पीएचडी उपाधि प्राप्त कर लेते हैं उसके नाम के पीछे डॉक्टर लग जाता है, इसलिए भीमराव बाबा भीमराव अंबेडकर के नाम के पीछे भी डॉक्टर लगा है। इसका मतलब इन्होंने पीएचडी किया है। तो पीएचडी आखिर कब प्राप्त किया है ये आपको बताना है। जैसे ऑप्शन है उन्नीस सौ बीस में, ठीक है दोस्तों, ऑप्शन बी है उन्नीस सौ अठारह में, ऑप्शन सी है उन्नीस सौ सोलह में, ऑप्शन डी है उन्नीस सौ चौदह में। तो दोस्तों मैं आपको बता दूं डॉक्टर भीमराव अंबेडकर ने पीएचडी की उपाधि जो है ना उन्नीस सौ सोलह में प्राप्त की थी, इसलिए इस क्वेश्चन का राइट आंसर ऑप्शन सी हो जाएगा। बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर छत्तीस की ओर। The castes in India were मैकेनिज्म किनकी रचना है? The castes in India were mechanism किनकी रचना है? ऑप्शन है भीमराव अंबेडकर की, राम मनोहर लोहिया की, महात्मा गांधी की या सुखदेव की। तो दोस्तों the castes in India were जो है ना मैकेनिज्म, वह भीमराव अंबेडकर की रचना है, इसलिए इस क्वेश्चन का राइट आंसर बिल्कुल ए ऑप्शन सही हो जाएगा। बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर सैंतीस की ओर। आर्थिक पहलू से भी जाति प्रथा डॉट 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 है। आर्थिक पहलू से भी जाति प्रथा क्या है? लाभदायक है, हानिकारक है, अनुकूल है या फिर इनमें से सभी है? तो मैं आपको बता दूं दोस्तों, आर्थिक पहलू से भी जाति प्रथा डॉट डॉट में क्या है? तो हानिकारक है, इसलिए इस क्वेश्चन का राइट आंसर ऑप्शन बी बिल्कुल सही हो जाएगा। बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर अड़तीस की ओर। अड़तीस नंबर क्वेश्चन है, डॉट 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 से डॉट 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 पेशे का दोषपूर्ण पूर्व निर्धारण करती है। डॉट डॉट पेशे का दोषपूर्ण पूर्व निर्धारित करती है। ऑप्शन ए है श्रम विभाजन, जाति प्रथा, प्रत्यक्ष और लोकतंत्र। इसलिए दोस्तों मैं आपको बता दूं कि इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर होगा ना, वह जाति प्रथा पेशे का दोषपूर्ण पूर्व निर्धारण करती है, इसलिए इस क्वेश्चन का राइट आंसर ऑप्शन बी बिल्कुल सही हो जाएगा। बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर उनचालीस की ओर। जाति प्रथा भारत में बेरोजगारी का एक कारण बनी है। जाति प्रथा भारत में बेरोजगारी का एक कारण बनी है, क्यों? प्रत्यक्ष रूप से, प्रमुख या ए और बी दोनों सही है या इनमें से कोई नहीं। जाति प्रथा भारत में बेरोजगारी का एक कारण बनी है, किसके कारण बनी है? तो दोस्तों वह है ए और बी, यानी कि प्रत्यक्ष भी और प्रमुख भी, यानी ये इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर होगा ना वह ऑप्शन सी बिल्कुल सही हो जाएगा। जाति प्रथा भारत में बेरोजगारी का एक प्रमुख कारण बनी है प्रत्यक्ष और प्रमुख रूपों से। प्रत्यक्ष और प्रमुख रूपों के कारण ही जाति प्रथा भारत में बेरोजगारी का एक प्रमुख कारण बनी है, इसलिए इस क्वेश्चन का राइट आंसर ऑप्शन सी बिल्कुल सही हो जाएगा। बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर चालीस की ओर और आज का लास्ट क्वेश्चन ये है, काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, एक से लेकर के चालीस तक यदि आप क्वेश्चन को शानदार तरीका से कंप्लीट कर लेते हैं तो दोस्तों जाति प्रथा में आपको कभी भी दिक्कत नहीं होगा। ठीक है, ऑप्शन क्वेश्चन नंबर चालीस है, मूक नायक क्या है? मूक नायक क्या है? ऑप्शन ए है अखबार, पत्रिका, पुस्तक या कहानी संग्रह। तो मूक नायक जो है ना वह आपका पत्रिका है, इसलिए इस क्वेश्चन का राइट आंसर ऑप्शन बी बिल्कुल सही हो जाएगा। एक आवश्यक सूचना और एक जानकारी समझ लीजिए दोस्तों, मैं आपको बता दूं कि चैप्टर वाइज में सब्जेक्टिव और ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन का तैयारी स्टूडेंट को करा रहा हूं, जो कि आपको चैप्टर वाइज करके प्लेलिस्ट में मिल जाएगा सारे सब्जेक्ट का। ठीक है, इसके बाद मैं दोस्तों model paper सामाजिक विज्ञान का और विज्ञान का करा रहा हूँ, रेगुलर करा रहा हूँ, कंटिन्यू करा रहा हूँ, और साथ में मैथ का मैं चैप्टर वाइज आप लोगों के लिए सब्जेक्टिव और ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन बहुत जल्द लेकर के आने वाला हूँ। उसका भी पीडीएफ सारे सब्जेक्ट का पीडीएफ मैं बिल्कुल फ्री में प्रोवाइड कराऊंगा। बस आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाना है, टेलीग्राम का लिंक और व्हाट्सएप ग्रुप मैट्रिक विद्यार्थी 2022 करके दिया है, उसको ज्वाइन कर लेना है। उससे आपको दो फायदे होंगे। एक दोस्तों, समय पर आपको पीडीएफ मिलता रहेगा और उसका तैयारी भी आप शानदार तरीका से कर सकते हैं। और जो भी जानकारी शिक्षा से संबंधित आती है तो वहाँ पर मैं अपडेटेड रहता हूँ, स्टूडेंट को जानकारी देते रहता हूँ बिल्कुल फ्री में, ठीक है। और दोस्तों, जैसे ही मैथ का ऑब्जेक्टिव और सब्जेक्टिव क्वेश्चन मैं लेकर आऊँगा, उसका जानकारी आप लोगों को वीडियो के माध्यम से मिल जाएगा, ठीक है। तो उम्मीद करता हूँ कि आज की इस वीडियो में आप लोग काफ़ी संतुष्ट होंगे। ये वीडियो आपको पसंद आया होगा, पसंद आया हो तो लाइक करिएगा, पसंद ना आया हो, आपके लिए अगर ये हेल्पफुल साबित ना हो तो आप डिसलाइक करके जरूर जाइएगा और कमेंट करके आप मुझे बताइएगा कि आपको इस वीडियो में मज़ा नहीं आया, नहीं मज़ा आया, एक भी क्वेश्चन इंपॉर्टेंट नहीं था। मैंने जो भी बताया इस वीडियो में वह एनसीईआरटी न्यू पैटर्न पर आधारित था और 2022 के एग्जाम में आपके एग्जाम के दृष्टिकोण से बहुत ही इंपॉर्टेंट साबित हो सकता है। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।